हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर नाइन की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। आपकी ये वर्कशीट 16 मार्च 2022 के लिए है, जिसकी थीम है let's learn. Good morning children, hope you are fit and fine. आशा करती हूँ कि आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। I am sure you are enjoying coming to school again. आशा करती हूँ कि आपको दोबारा स्कूल में आकर अच्छा लग रहा होगा। Let us read aloud a story today. आज हम आइए एक तेज़ आवाज़ में स्टोरी पढ़ते हैं, चिंटूज बटन। स्टोरी का टाइटल क्या है? चिंटू का button. Chintu is a six year old boy. Chintu एक छः साल का लड़का है। He was very happy to be back in school. वह स्कूल में वापस आकर बहुत खुश था। वन डे, एक दिन, वाइल प्लेइंग, जब वह खेल रहा था, he fell down on the school ground. वह स्कूल के खेल के मैदान में गिर गया। And the button of his shirt came off. और उसकी शर्ट के बटन टूट गए। He came back home. वह घर वापस आया। He requested his mother to stitch the button on his shirt. उसने अपनी माँ से उसकी शर्ट में बटन लगाने के लिए प्रार्थना की। But she was going to the market. लेकिन वह बाजार जा रही थी। Now question is, how do you think Chintu will solve this problem? आपको क्या लगता है कि चिंटू इस समस्या को कैसे सॉल्व करेगा? What would you do if you were in Chintu's place? आप क्या करते यदि आप चिंटू की जगह होते? Discuss it with your teacher. इसे आप अपने टीचर के साथ डिस्कस करेंगे। तो बच्चों आंसर है, Chintu must have either asked for help from others और he must have stitch the button himself. Chintu ने या तो दूसरों से हेल्प मांगी होगी या फिर उसने स्वयं ही बटन को लगा लिया होगा। If I were in place of Chintu, यदि मैं चिंटू की जगह होता, I do same as Chintu, तो मैं चिंटू के समान ही करता। इट मीन जो चिंटू ने किया वही करता। अब बच्चों यहाँ पर है टॉक टाइम। डियर चिल्ड्रन, प्यारे बच्चों, look at the picture given on the right hand side carefully. यहाँ पर ये जो पिक्चर दी गई है इसे ध्यान से देखिए। What do you think the children in the picture are thinking about? आपको क्या लगता है कि इस पिक्चर में जो बच्चे हैं वो क्या सोच रहे हैं, किस चीज़ के बारे में बातें कर रहे हैं? इमेजिन, कल्पना करिए, एंड क्रिएट देयर डायलॉग्स, और उनके संवाद बनाइए। से देम आउट लाउड, और उन्हें तेज़ आवाज़ में बोलिए। You may take the help of your elders too. आप अपने बड़ों की भी मदद ले सकते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे ये यहाँ पर बच्चे हैं, बारिश हो रही है, तो इसने कहा होगा today it is raining very heavily, कि आज तो बहुत तेज़ बारिश हो रही है। तो इसने कहा होगा येस ब्रदर, हाँ भाई, today we will play a lot, आज हम बहुत खेलेंगे बारिश में। तो इस पर इस लड़की ने कहा होगा Rinku you also play with us, कि रिंकू तुम भी हमारे साथ खेलो, इस लड़के से कहा होगा। तो इसने क्या कहा होगा, नो नहीं, आई फील कोल्ड, कि मुझे सर्दी लग रही है। तो आप भी इसी तरीके से अपने डायलॉग्स क्रिएट करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे। तो इसी के साथ आपकी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वर्कशीट के साथ। If you like this video please like and share, and if you are new on this channel please subscribe the channel. Thank you.